हेलो, आज हम इस वीडियो में sugar puckering के ऊपर डिस्कस करेंगे। Sugar puckering से भी एक या दो क्वेश्चन हर कंपटीशन में, साइंस कंपटीशन में आते हैं, तो चलिए डिस्कस करते हैं। तो sugar puckering क्या है? Sugar puckering मेनली जो पेंटोज शुगर है, पेंटोज शुगर एक नॉन प्लानर शुगर है और इसी नॉन प्लेनरिटी को पकरिंग कहा जाता है। तो जो पेंटोज शुगर है, पेंटोज शुगर में पेंटोज रिंग पाई जाती है। तो पेंटोज रिंग में दो प्रकार का कॉन्फ़िगरेशन पाया जाता है, एक envelope टाइप का है और दूसरा ट्विस्टेड टाइप का है। तो envelope में क्या होता है कि चार कार्बन पेंटोज शुगर के बहुत पास पाए जाते हैं, पास में पाए जाते हैं, लेकिन जो पांचवा कार्बन है वो थोड़ा सा प्लेन से दूर पाया जाता है, मतलब अवे फ्रॉम द प्लेन होता है। इसी प्रकार जो ट्विस्टेड फॉर्म है, तो ट्विस्टेड में जो तीन कार्बन एटम है एक ही प्लेन में पाए जाते हैं, जबकि जो दो कार्बन एटम है उसके बिल्कुल अपोजिट साइड में पाए जाते हैं। अब ये sugar pucker है वो इंडो और एक्सो प्रकार के होते हैं, वो इंडो और एक्सो होते हैं। यहाँ पर जो C two, C second carbon और सी थर्ड कार्बन है, इंडो पकर का मतलब होता है कि सी सेकंड और सी थर्ड कार्बन एक ही साइड है, सी फोर्थ कार्बन और सी फिफ्थ कार्बन की तरफ। तो सी सेकंड और सी थर्ड इंडो का मतलब है कि ये दोनों सी फोर और सी फाइव कार्बन के एक ही साइड है। इसी प्रकार से एक्सो पकड़ का मतलब होता है कि ये शिफ्ट हो जाते हैं अपोजिट डायरेक्शन में, मतलब जो सी टू और सी थर्ड हैं ये सी फोर और सी फाइव के अपोजिट डायरेक्शन में शिफ्ट हो जाते हैं। जो प्यूरिन है वो केवल सी टू इंडो शो करता है, जबकि जो पायरिमिडीन है वो सी थर्ड इंडो शो करता है। सी टू इंडो शो करता है प्यूरिन, जबकि जो पायरिमिडीन है वो सी थर्ड इंडो शो करता है। केवल आरएनए में सी थर्ड इंडो कॉन्फ़िगरेशन पाया जाता है। अब हम देखते हैं कि ये C third endo C two endo होता क्या है। तो जैसा यहाँ पर डायग्राम बना रखा है, तो दे-, इसमें आप देख सकते हैं यहाँ पर ये envelope फॉर्म है, ये envelope फॉर्म है। तो यहाँ पर ये स्ट्रक्चर दिख रहा है, तो यहाँ पर ये envelope सी थर्ड इंडो है। सी थर्ड का इंडो का मतलब है कि ये जो थर्ड कार्बन है ये अंदर साइड है, अगर अंदर साइड है मतलब ये इंडो फॉर्म है, अंदर साइड है तो इंडो फॉर्म है। इसी प्रकार से ट्विस्टेड फॉर्म में है, ट्विस्टेड फॉर्म में है तो ट्विस्टेड फॉर्म में दो कार्बन बाहर की ओर है और थर्ड कार्बन अंदर की ओर है। तो ये जो ट्विस्टेड फॉर्म है ये सी टू एक्सो कहलाएगा, क्योंकि ये एक्सो, ये जो सेकंड कार्बन ये बाहर की ओर है और जो थर्ड कार्बन है जिसको इंडो कहा जा रहा है ये अंदर की ओर है। तो अगर ये अंदर की ओर होगा, कार्बन अंदर की ओर होगा उसको हम इंडो बोलेंगे, और अगर वो बाहर की ओर होगा उसको हम एक्सो बोलेंगे।
तो यहाँ पर envelope फॉर्म में ये जो थर्ड कार्बन है वो अंदर की ओर था, इसलिए इसको सी थर्ड इंडो कहा गया। और ये ट्विस्टेड फॉर्म है, ट्विस्टेड फॉर्म में ये सेकंड कार्बन बाहर की ओर है और थर्ड कार्बन अंदर की ओर है, इसलिए इसको सी टू एक्सो कह रहे हैं और सी थर्ड इंडो कह रहे हैं। इसी प्रकार से यहाँ पर एक स्ट्रक्चर दे रखा है, तो इस स्ट्रक्चर में यहाँ पर ये सेकंड कार्बन अंदर की ओर है, तो इसलिए इसको बोलेंगे C two endo envelope form, क्योंकि यहाँ पर जो सेकंड कार्बन अंदर की ओर है, सेम सेकंड वाला यहाँ पर जो ट्विस्टेड फॉर्म है, यहाँ पर सेकंड कार्बन अंदर की ओर है और थर्ड कार्बन बाहर की ओर है, इसलिए ये सी टू इंडो और सी सी टू इंडो और सी थ्री एक्सो कहलाएगा। तो इस प्रकार से इससे स्ट्रक्चर देकर केवल क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि ये कौन सा फॉर्म है, सी थर्ड इंडो फॉर्म है, एक्सो फॉर्म है। तो बस ध्यान ये रखना है कि अगर वो अंदर की ओर है तो वो इंडो फॉर्म है, और अगर बाहर की ओर है तो वो एक्सो फॉर्म है। अगर दोनों अंदर बाहर की ओर हैं तो ये देख लेना है कौन सा कार्बन अंदर है, कौन सा कार्बन बाहर है। तो इस प्रकार से ये आसानी से इसको हम सॉल्व कर सकते हैं।